सर बासठ प्रतिक्रियाएँ मिली थी और इसमें से सैंतालीस प्रतिक्रियाएँ मिली थी। पार्टियाँ बासठ थी टोटल, कुछ लोगों ने कमेंट नहीं किया इसलिए राय नहीं दी, तो सैंतालीस प्रतिक्रियाएँ मिली। हाँ में बत्तीस है, नहीं में पंद्रह है।
और जो नहीं में है, मतलब कांग्रेस को छोड़ दीजिए, कांग्रेस ऑब्वियस रीजन से विरोध करेगी, उसका कोई सैद्धांतिक विरोध का कोई आधार नहीं है। कांग्रेस आज अगर सेंटर में होती तो शायद विरोध न करती। टीएमसी की बात करते हैं। टीएमसी का उस पर ममता बनर्जी ने लिख के भी उनकी पार्टी ने दिया और उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, और उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस से समझ में आया कि उनको पूरा इशू जो है क्लियर नहीं है।
पता भी नहीं।
उन्होंने कहा कि क्या होगा अगर केंद्र की सरकार गिर गई तब कैसे रहेगा one nation one election, क्या हमारी सरकार फिर बर्खास्त कर दोगे? किसी राज्य में गिर गई तो क्या सब सरकार बर्खास्त कर दोगे?
इस ये सब के लिए तो कमेटी बनाई थी,
हाँ, कमेटी बनाई गई है, सुझाव
नहीं, बिल्कुल बहुत क्लियरली लिखा हुआ है।
सुझाव देंगे।
आए हैं। और ये बताएँ, ये आज का मामला नहीं है। जब नरसिम्हा राव प्राइम मिनिस्टर थे तो आडवाणी जी ने ये प्रस्ताव रखा था।
बिल्कुल बिल्कुल।
उस समय कई सरकारें गिर चुकी थी, गुजराल, देवगौड़ा, चंद्रशेखर, वीपी सिंह, कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी बहुत ज़रूरी है देश के लिए। तो उन्होंने उन्होंने प्रस्ताव रखा था, दो चीज़ें होनी चाहिए, एक कंपोजिट वोट, यानी अविश्वास प्रस्ताव के साथ विश्वास प्रस्ताव आए, जो यूरोप के कुछ देशों में है, और उसके अलावा अगर कोई विधानसभा या लोकसभा भंग होती है तो उसके बचे हुए कार्यकाल के लिए चुनाव हो।
तो अब एक साथ आए।
लेकिन वो उस समय माना नहीं गया, मतलब कांग्रेस पार्टी में, में सहमति नहीं थी।
मतलब ये भी बीजेपी का पुराना एजेंडा है।
पुराना एजेंडा है।
ओके, कुछ लोगों को लगता है मोदी शाह ने कुछ इस बार सोच लिया।
और इसका इस, इस, इसका इसका बाकायदा जो है वो रिटर्न प्रपोजल दिया था बीजेपी ने।
ठीक है।
दूसरा, ये कंपोजिट वोट का एक्सपेरिमेंट जो है एक बार हो चुका है, सुप्रीम कोर्ट ने किया है। आपको याद होगा कि कल्याण सिंह की सरकार बर्खास्त कर दी थी रोमेश भंडारी ने, 24 घंटे के लिए जगदम्बिका पाल जो है वो मुख्यमंत्री बना दिए गए थे। तो सारे विधायकों को लेकर कल्याण सिंह दिल्ली आए, अटल जी और सारे विधायक सांसद बीजेपी के धरने पर बैठे, राष्ट्रपति को ज्ञापन दिया, सुप्रीम कोर्ट में गए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि चुनाव होगा लेकिन कोई मुख्यमंत्री नहीं चुना जाएगा। ऐसा नहीं है कि राज्यपाल किसी को बुला लेंगे कि आपके पास कितने हैं, उसके आधार पर शपथ दिला देंगे, फिर वो जो है अपना बहुमत साबित करेगा। उनका हाउस अपना लीडर चुनेगा, कोई कैंडिडेट नहीं होगा
हम्म हम्म
कि कितने लोग उम्मीदवार हैं, दावेदार हैं, ये कुछ नहीं होगा। सदन यानी विधायक चुनेंगे कि वो आप, आप किसको अपना नेता बनाना चाहते हैं, वो उसको गवर्नर बुलाकर मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाएगा। और कहा कि इस <clears throat> पूरी जो प्रोसीडिंग्स है उसकी वीडियोग्राफी होनी चाहिए। तो हुआ था, उसमें कल्याण सिंह चुने गए, फिर मुख्यमंत्री बन गए। तो ऐसा नहीं है कि इस तरह की चीज पहले हुई नहीं है, लेकिन असली सोचने की बात है कि इसमें नेशनल इंटरेस्ट क्या है। पार्टी का इंटरेस्ट तो आज जो सत्ता में है उसका दूसरा होगा, जो अपोजिशन में उसका अलग है, कल बदल जाएगा तो उनका इंटरेस्ट भी उस हिसाब से बदल जाएगा। वो कंसिस्टेंसी आपको पार्टियों में नहीं दिखाई देगी कि हम कहाँ खड़े हैं, उसके हिसाब से हमारा स्टैंड तय होता है। नेशनल इंटरेस्ट में है कि आप हर साल चुनाव करा रहे हैं, कई सा, कुछ साल में तो जो है छः छः महीने में चुनाव हो रहा है कहीं। तो एक बात जो प्रधानमंत्री ने इस मुद्दे पर बोलते हुए कही कि देखिए समस्या सिर्फ ये नहीं है कि मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागू हो जाता है, उनका इलेक्शन कमीशन बड़ी चतुराई से काम करता है, बड़ा बहुत एफिशिएंटली काम करता है। वो किसी दूसरे राज्य में चुनाव हो रहा, मान लीजिए उत्तर प्रदेश में हो रहा है, तो वो गुजरात और महाराष्ट्र के जो सबसे एफिशिएंट ऑफिसर्स हैं उनको वहां बुलवा लेता है।
उनको बुला लेते हैं,
तो बोले हाँ वो हमारे यहाँ चुनाव नहीं हो रहा, हमारे यहाँ मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागू नहीं, लेकिन हमारा हमारा जो एडमिनिस्ट्रेशन सफर कर रहा है।
हमारा काम सफर कर रहा है, ठीक है,
तो ये लगातार जब होता है खर्च भी बढ़ता है, पार्टियों का भी खर्च बढ़ता है। मान लीजिए विधानसभा लोकसभा चुनाव एक साथ हो रहा है, तो उत्तर प्रदेश की बात करें तो एक लोकसभा सीट के अंदर पांच विधानसभा की सीटें आती हैं। तो अब चुनाव प्रचार के लिए विधायक का जो चुनाव लड़ रहा है उस और सांसद का भी, उसको कम खर्च करना पड़ेगा अपेक्षाकृत।
एक साथ काम होगा, हम्म,
हाँ, एक साथ काम हो रहा है कि मतलब छह लोग प्रचार कर रहे हैं एक ही कॉन्स्टिट्यूएंसी में और छह को जीतना है। अगर अगर वो पांच में से तीन जो है जीत जाते हैं, मतलब अपनी पार्टी को वोट दिला लेते हैं और अपना अपना जो सांसद का उम्मीदवार है उसको भी दिला लेते हैं, तो वो जीत गया। तो इसलिए खर्च कम होगा, पार्टी का खर्च कम होगा। और इतना बड़ा पैराफर्नेलिया जो इलेक्शन कमीशन का होता है, ट्रूप्स का मूवमेंट हो रहा है, अफसर नियुक्त हो रहे हैं, वहाँ सब एक ही बार होगा।
सब एक ही बार होगा। ठीक।